तो हेलो दोस्तों, फाइनली आज आपके सामने है दो हज़ार तेईस की बिल्कुल newly launch Hero Super Splendor Xtec, जो कि पहले से पूरी तरीके से बदल चुकी है। डिस्क और ड्रम दो वेरिएंट और तीन कलर ऑप्शन के साथ ये बाइक आती है। अभी जो आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो ये है इसका मैट एक्सिस ग्रे कलर और ये बाइक अवेलेबल हो चुकी है North Bihar Hero Kalambagh Road Chhata Chowk Muzaffarpur स्थित SHOWROOM में। इस SHOWROOM में आप विजिट कर सकते हो, हीरो के किसी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। इस बाइक में कंपनी ने बहुत सारे नए बदलाव किए हैं। क्या क्या नए फीचर्स अपडेट हुए, माइलेज कितना देती है, Top Speed कितने तक जाती है और प्राइस भी इसकी पहले से बढ़ चुकी है, तो इसकी नई डिटेल में ऑन रोड कीमत क्या है, ये सारी जानकारी मैं आपको आज के इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं इसके फ्यूल टैंक से। तो यहाँ पे आप देख सकते हो सुपर स्प्लेंडर की थ्री डी में आपको बैजिंग देखने को मिल जाती है क्रोम के फिनिश के साथ में और काफ़ी शानदार नीचे में आपको न्यू डिजाइन के ग्राफिक के वर्क मिल जाते हैं। एक्सटेक की स्टिकरिंग आप देख सकते हो और बारह लीटर की आपको कैपेसिटी मिल जाती है। फुल मेटल बॉडी आपको मिल जाता है और यहाँ पे आपको हीरो के कस्टमर केयर का नंबर मिल जाता है। ई ट्वेंटी की स्टिकर वर्क देख सकते हो। जैसा कि इसमें आपको फ्लेक्स फ्यूल इंजन दिया गया तो आप बीस परसेंट एड इथेनॉल वाला भी पेट्रोल इसमें डलवा सकते हो। फ्यूल टैंक कैप आपको मिल जाता है सिल्वर कलर फिनिश के साथ। स्विचेस की बात करें तो पासिंग की यहाँ पे आप स्विच देख सकते हो, अपर डिपर का स्विच मिल जाता है, नीचे टर्न इंडिकेटर और हॉर्न की स्विच यहाँ पे आप देख सकते हो। वारंट इस बाइक में आपको देखने को नहीं मिलते हैं। क्रोम के फिनिश के साथ कुछ इस तरह का आपको हैंडल बार मिल जाता है जिसके सेंटर में आपको हीरो की ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है और दूसरी ओर यहाँ पे आपको ब्लू कलर का I three S का स्विच मिल जाता है, नीचे आप सेल्फ स्टार्ट की स्विच देख सकते हो। की का सेटअप कुछ इस तरह का दिया गया है दोस्तों, इसमें आपको कोई भी बदलाव नहीं मिलता है। हीरो की आपको इस पर ब्रांडिंग मिल जाती है और इसके साथ साथ यहाँ पे आपको यू एस बी चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, जैसा कि दो हज़ार बाईस से ही हीरो के सभी बाइकों में कंपलसरी कर दिया गया था। कंसोल की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे आप देख सकते हो सेम आपको स्प्लेंडर एक्सटेक वाले फुल्ली डिजिटल टाइप के आपको मीटर कंसोल मिल जाते हैं। पहले आपको सेमी डिजिटल टाइप का कंसोल मिलता था। जैसे ही मैं इसे ऑन करता हूँ यहाँ पे आप देख सकते हो हेलो my hero लिखा मिल जाता है। और वार्निंग लाइट्स की बात करें तो साइड में यहाँ पे आप देख सकते हो लो फ्यूल की वार्निंग लाइट मिल जाती है। गियर न्यूट्रल, इसके साथ साथ यहाँ पे आपको I three S की लाइट मिल जाती है, चेक इंजन की लाइट देख सकते हो, मेन हेडलाइट की वार्निंग मिल जाती है, टर्न सिग्नल इंडिकेटर और ऊपर में यहाँ पे आपको साइड स्टैंड की वार्निंग मिल जाती है। और डिजिटली यहाँ पे आपको शो हो जाता है, स्पीडोमीटर देख सकते हो, ओडोमीटर मिल जाता है, टेकोमीटर देख सकते हो, ट्रिप ए ट्रिप भी आपको देखने को मिल जाती है, फ्यूल गज आप देख सकते हो, रियल टाइम माइलेज शो हो जाता है। इसके साथ साथ सर्विस ड्यू रिमाइंडर आप देख सकते हो। सबसे अच्छी बात दोस्तों, अब आपको इस बाइक में ब्लूटूथ कनेक्टिविटी मिल जाती है। आप अपने फ़ोन से इस बाइक को कनेक्ट करके call alert, S M S alert, miss call alert जैसे फीचर्स का फ़ायदा उठा सकते हो। चलिए दोस्तों नेक्स्ट अब चलते हैं इसके आगे की ओर। तो यहाँ पे आप इसका साइड व्यू मिरर देख सकते हो जो कि आपको मेट ब्लैक कलर फिनिश के साथ मिल जाता है।
पूरा यहाँ से आप इसका फ्रंट प्रोफाइल देख सकते हो जो कि पहले से पूरी तरीके से बदल चुकी है। ग्लॉसी ब्लैक कलर का आपको विंडशील्ड का ग्लास मिल जाता है, जिसके नीचे आपको क्रोम के फिनिश के साथ थ्री डी में हीरो की बैजिंग देखने को मिल जाती है। और वाइजर के साइड में यहाँ पे आपको ड्यूअल टोन कलर के ग्राफिक के वर्क मिल जाते हैं। मेट ग्रे कलर फिनिश यहाँ पे आप देख सकते हो और हेलोजन बल्ब के आपको न्यू डिजाइन के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि हल्का सा फ्लेक्सिबल दिया गया है। और सामने से यहाँ पे आप देख सकते हो क्रोम की ट्रीटमेंट मिल जाती है जो कि इस बाइक के लुक को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बनाती है। और अब आपको इस बाइक में split L E D headlamp setup मिल जाता है, जिसके ऊपर में आपको लो भी मिल जाती है और नीचे में आपको हाई भी मिल जाता है। सेंटर में आप L E D D R L देख सकते हो जिसकी विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी है। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो और इसके साथ साथ इसके फ्रंट में आपको फुल फाइबर बॉडी का फ्रंट वाला मडगार्ड मिल जाता है मेट ग्रे कलर फिनिश के साथ। और telescopic hydraulic shock absorber type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसके दोनों ओर कंपनी ने रिफ्लेक्टर प्रोवाइड करा है। अस्सी सौ अठारह का यहाँ पे आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय के साथ। एलॉय पे आप देख सकते हो यहाँ भी आपको ड्यूअल टोन कलर के स्टिकर वर्क मिल जाते हैं। टायर की पैटर्न को यहाँ पे आप देख सकते हो। और सेफ्टी की बात करें तो यहाँ पे आपको इंटीग्रेटेड ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाती है। एक सौ तीस एम एम का आपको ड्रम ब्रेक मिलता है, जैसा कि ये ड्रम ब्रेक वाला वेरिएंट है। बाकी यहाँ से आप इस बाइक का पूरा राइट साइड का व्यू देख सकते हो। विड्थ आपको सात सौ उनतीस एम एम की मिल जाती है, लेंथ दो हज़ार बयालीस एम एम का मिलता है। एक सौ बाईस के जी की आपको कर्व वेट मिल जाती है, हाइट आपको दस सौ बिरानवे एम एम की मिल जाती है। सबसे अच्छी बात दोस्तों, इस बाइक में आपको काफ़ी ज़्यादा वाइड सीट मिल जाता है, जिससे इसकी कंफर्टनेस काफ़ी अच्छी हो जाती है। सात सौ तिरानवे एम एम का आपको हाइट मिल जाता है। कुशन यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सॉफ्ट मिल जाता है। पिलियन और राइडर दोनों के लिए वाइट कलर का यहाँ पे आपको स्टिचिंग मिल जाता है। मेट ग्रे कलर फिनिश के साथ इसका ग्रैब हैंडल देख सकते हो और सीट कॉल पे यहाँ पे आपको हीरो की स्टिकर वर्क मिल जाती है। साइड बॉडी पैनल पे भी यहाँ पे आपको न्यू डिजाइन के ग्राफिक के वर्क मिल जाते हैं। I three S के आप स्टिकर वर्क देख सकते हो। और इसके टूल बॉक्स पे यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोग्रामिंग एफ आई की आपको बैजिंग मिल जाती है। क्रोम का यहाँ भी आपको हल्का सा यूज देखने को मिल जाता है और किक लीवर यहाँ पे आप देख सकते हो। इस बाइक में आपको सेल्फ के साथ साथ किक का भी ऑप्शन दिया गया है। बाकी दोस्तों अगर इसके पीछे की ओर चले तो यहाँ पे आप देख सकते हो पिलियन का आपको एडजस्टेबल फुटरेस्ट मिल जाता है और इसके एग्जॉस्ट के ऊपर अभी आपको मफलर गार्ड असेंबल नहीं किया गया। यहाँ पे आप राइडर का एडजस्टेबल फुटरेस्ट देख सकते हो जिसके ऊपर आपको रबर की ग्रिपिंग दी गई है। ब्रेक पैड मिल जाता है, इंजन पे आपको हीरो की ब्रांडिंग मिल जाती है। इंजन ऑयल कैप यहाँ पे आप देख सकते हो। कैटलिटिक कन्वर्टर मिल जाता है। सिंगल पीस हॉर्न के साथ ये बाइक आती है। स्पार्क प्लग यहाँ पे आप देख सकते हो। इसके इंजन और पावर की बात करें तो एक सौ चौबीस दशमलव सात सीसी का air cooled four stroke single cylinder O S C F I engine मिलता है। ये इंजन मैक्सिमम पावर जनरेट करता है दस दशमलव आठ पी एस का पचहत्तर सौ आर पी एम पे और मैक्सिमम टॉर्क जनरेट करता है दस दशमलव छः एन एम का छः हज़ार आर पी एम पे। Top Speed आपको एक सौ पाँच किलोमीटर पर आवर का मिल जाता है। बाकी माइलेज जो कि आपके चलाने पे डिपेंड करती है। फिर भी दोस्तों अगर आप लोग इसे अच्छे से चलाते हो तो ये बाइक आसानी से आपको पैंसठ से सत्तर के एम पी एल की माइलेज निकाल करके दे देती है। और एक सौ अस्सी एम एम के यहाँ पे आपको ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों अब मैं इसके एग्जॉस्ट और इसके मेन हेडलाइट की रोशनी को आपको चेकआउट करा देता हूँ।
और यहाँ से आप इसकी मेन हेडलाइट की रोशनी को देख सकते हो। ऊपर में आपको लो बीम मिल जाता है जिसमें आपको दो लाइट दिया गया है, जिससे कि इसकी नाइट की विजिबिलिटी काफ़ी अच्छी हो जाती है। नीचे में हाई बीम मिल जाता है जिसकी आप रोशनी को आप देख सकते हो लो बीम और हाई बीम के साथ। तो चलिए नेक्स्ट अब चलते हैं इसके पीछे की ओर। तो यहाँ पे आप देख सकते हो बल्ब के आपको टेल लाइट मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको हल्का सा एच शेप देखने को मिल जाता है। ऊपर में यहाँ पे आपको हीरो की स्टिकरिंग मिल जाती है। तो अब मैं इसके की को ऑफ करता हूँ। देख सकते हो यहाँ पे आपको हेलोजन बल्ब के टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं जो कि हल्का सा फ्लेक्सिबल दिया गया है। नंबर प्लेट लगाने की जगह देख सकते हो रिफ्लेक्टर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है। दूसरी ओर चलें तो इस साइड से भी यहाँ पे आपको सीट कॉल पे हीरो की स्टिकर वर्क मिल जाती है। लेडी पिलियन के सेफ्टी के लिए यहाँ पे आप साड़ी गार्ड देख सकते हो, फुल चैन सेट की कवरिंग आपको मिल जाती है फाइबर बॉडी के साथ। यहाँ पे आपको इसका सीट लॉकर मिल जाता है। और दोस्तों इसके रेयर में आपको नब्बे नब्बे अठारह के आपको ट्यूबलेस टायर मिल जाता है, अठारह इंचेस के ब्लैक कलर के अलॉय के साथ। पिलियन का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो और इसके साथ साथ इसके रेयर में आपको five step adjustable hydraulic shock absorber type के आपको सस्पेंशन मिल जाते हैं, जिसे कि आप फाइव स्टेप तक एडजस्ट कर सकते हो। फाइव स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये बाइक आती है। राइडर का यहाँ पे आप एडजस्टेबल फुटेज देख सकते हो और दो हज़ार बाईस के नॉर्म के अनुसार आपको साइड स्टैंड कटअप जैसे फीचर्स मिल जाते हैं। यहाँ पे आप इसका मेन स्टैंड देख सकते हो और इस साइड से भी यहाँ पे आपको I three S की स्टिकर वर्क मिल जाती है। क्रोम का यहाँ पे आपको हल्का सा फिनिश देखने को मिल जाता है। तो चलिए दोस्तों फाइनली बात करते हैं इसके प्राइसिंग की। तो इसकी ऑन रोड कीमत जो निकल के आ रही है वो है एक लाख पाँच सौ पैंसठ रुपये, जैसा कि ये ड्रम ब्रेक वेरिएंट है। ये ऑन रोड कीमत की जानकारी मैंने आपको दी है North Bihar Agro Agency, Kalambagh Road, Chhata Chowk, Muzaffarpur स्थित SHOWROOM में। इस SHOWROOM में आप विजिट कर सकते हो, हीरो के किसी बाइक या स्कूटी का टेस्ट ड्राइव ले सकते हो। SHOWROOM की सारी जानकारी मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। अगर आप भी अपने सिटी के ऑन रोड प्राइस जानना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में अपने सिटी का नाम लिख करके भेज सकते हो। Thank you दोस्तों वीडियो के लास्ट तक बने रहने के लिए। वीडियो पसंद आई हो, हमारी मेहनत पसंद आई हो, वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much. जय हिंद।